आज मेरे बेटे का लास्ट पेपर था, उसकी एग्ज़ाम ख़त्म हो चुकी है और उसका वैकेशन स्टार्ट हो चुका है। तो वो घर पे आया और बोला कि मम्मी, आज एग्ज़ाम ख़त्म होने की खुशी में घर में कुछ मीठा बनाओ। तो मेरे पास टाइम बहुत कम था तो मैंने सोचा कि ऐसा कुछ बनाते हैं जो फटाफट से बन जाए और बच्चों को भी अच्छा लगे। तो चलिए आज बनाते हैं waffle. तो waffle बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है हाफ़ कप दही, यानी कि आधा कप मैंने दही ले लिया है। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। चार से पाँच चम्मच मैंने मेल्टेड बटर ले लिया है और मैंने ले ली है चीनी, पिसी हुई चीनी यहाँ पे लेंगे तो चीनी मैंने यहाँ पे हाफ़ कप ली है। दही और चीनी का मेज़रमेंट हम सेम रखेंगे और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद ले लेंगे एक छलनी और उसके अंदर डाल देंगे एक कप मैदा और हाफ कप कोको पाउडर। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा। अब इन सबको हमें अच्छे से छान लेना है। छानने से ये जो आटा है, जो कोको पाउडर है, वो अच्छे से फ्लफ़ी हो जाता है, मतलब कि थोड़ा सा लाइट हो जाता है। और अब इसके अंदर डालेंगे हाफ टी स्पून वनीला एसेंस और पिंच ऑफ सॉल्ट। थोड़ा सा ही नमक डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। एकदम हल्के हाथों से हमें ये सब इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेना है। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे दूध। तो दूध यहाँ पे मैंने ले लिया है हाफ कप, लेकिन एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और एक बैटर तैयार कर लेंगे। मैं आपको आगे बताती जाऊंगी कि इसके अंदर मैंने टोटल कितना दूध यूज़ किया है। तो हाफ कप मैंने दूध लिया था, उसमें से थोड़ा सा मतलब कि आधा दूध मैंने इसके अंदर डाला है और इस तरह इसे मिक्स कर लिया है। और अब जो बाकी दूध है इसे भी डाल देंगे और ये जो मिक्सचर है उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमें थोड़ा थोड़ा दूध डाल के जो बैटर है वो रेडी करना है। अगर हम एक साथ दूध डाल देंगे तो जो बैटर है उसके अंदर लम्स भी पड़ सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा दूध और ले लिया है। मैंने तकरीबन वन फोर्थ कप जितना दूध लिया है और वन फोर्थ कप में से मैंने थोड़ा सा दूध ऐड किया है बैटर में और बैटर को अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब जो बाकी बचा है वो दूध भी इसके अंदर ऐड कर लेंगे और ये जो बैटर है उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मुझे थ्री फोर्थ कप जितना दूध लगा है, मतलब कि जो एक कप था मैंने मैदा लिया था उससे थोड़ा सा कम मुझे दूध लगा है। तो आप अगर कोई कटोरी का मेज़रमेंट ले रहे हो तो एक कटोरी से थोड़ा सा कम आपको दूध लगेगा। तो चलिए बैटर हमारा एकदम रेडी है, एकदम स्मूथ, एकदम परफेक्ट बैटर हमारा बनके रेडी है। और अब यहाँ पे मैंने ले लिया है एक waffle maker. अगर आपके पास इस तरह का waffle maker नहीं है तो आप जो नॉनस्टिक पैन आता है, नॉनस्टिक तवा आता है, उसके ऊपर पैनकेक भी बना सकते हो। तो चलिए अब waffle maker को मैंने गर्म करने के लिए रख दिया था, तो वो अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब दोनों साइड्स हम लगा देंगे मेल्टेड बटर, थोड़ा थोड़ा बटर लगाएंगे ताकि अच्छे से जो हमारा waffle है वो निकल के आ जाए। और अब थोड़ा सा बैटर इसके अंदर डालेंगे और जो मेकर है, waffle maker है, उसे बंद कर देंगे। और जो ऊपर उसकी लाइट है वो जलती है, वो लाइट ऑफ हो जाए तो समझ लेना है कि हमारा जो waffle है वो रेडी हो चुका है। और अब इसे निकाल लेंगे। तो ये देखिए इस तरह मैंने सारे waffles बना के रेडी कर लिए हैं और अब इसे सर्व कर लेते हैं।
आज हमने chocolate waffle बनाए हैं और chocolate के साथ वनीला आइसक्रीम बहुत ही अच्छी लगती है। गरम गरम waffle और ठंडी ठंडी वनीला आइसक्रीम तो एक स्कूप आइसक्रीम रख देंगे और ऊपर से मैंने थोड़ा सा chocolate सिरप डाल दिया है ताकि बच्चों को देखने में और खाने में बहुत ही अच्छा लगे। और ऊपर से रख देंगे एक चेरी। और ये देखिए हमारा जो waffle है वो बन के एकदम रेडी है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सॉफ्ट waffle बना है। तो आप भी अपने बच्चों को इस वैकेशन में ये वाला waffle बना के ज़रूर खिलाइएगा। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय। जय श्री कृष्णा।